दोस्तों दुनिया का एक ऐसा बात जो आज भी बना हुआ एक बहुत बड़ा रहस्या बैग्यानिक मानने को तयार नहीं है और हां कुछ ऐसी बातें या बोल सकते हैं कुछ ऐसी घटनाई सुनाई देती हैं जिन पर विश्वास करना नमूमकिन सा लगता है तो मैं आपको बत जगहों के बारें बताने जा रहा हूं जहां पर हमेशा जो आसपास के लोग रहते हैं वह हमेशा जाहिर करते हैं कि यहां पर आसपास में रूव आत्माय या भूत्परेथ होते हैं तो चलिए आज का वीडियो स्टाट करते हैं बिना किसी लेटके और हाँ चैनल पर नहीं चलों को सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन को प्रेस करते हैं ताकि आप नेक्स वीडियो को मिशना कर पाएं तो बढ़ते हैं सिधे वीडियो की तरफ प्लेस नंबर वन अग्र सेन की किला द्वी का निवार 14 सादी के महराजят है या आभी के समय पुरी तरीके से खंडाहर में परवर्थित हो गया है और है है किते पीचे कारण रहा यह था दोस्तों कहा जाता है कि अगर सेन के मिर्टू के बाद या जो हवेली थी वो पूरी तरीके से काली पानी से ढख चुकी थी और इसमें एक अजब तर्यक्या सम्मोहित करता था लोगों को नहाने के लिए और उसमें कुछ लोग जाते थे और वहीं पर मर जाते थे या बोल सकते हैं वहां से लापता हो जाते थे आज काल के लोग वहां पर जाते हैं गुमने के लिए कभी कभी क्या होता है कि कुछ लोग का कहना है कि कई साथ में गये थे और अचानक से गायब हो गये और हाँ कई ऐसे भी थे जो ब्यक्त कर रहे थे कि नहीं भाई यहां पर सूजा चाल, दोस्तों मुंबई में इस्थित इस घर के बीच में एक नाला है, बोला जाता है कि एक बार एक औरत कुए से पानी लेने गई थी और एक हाथसे में कुए में गिरने से उसकी बहुत बुरी तरीके से मौत हो गई थी, तभी से इस घर को पूरी तरीके से सिल कर द वर्ष 1910 में इस होटल में एक महला की बिचितरी स्थितियों मौत हो गई थे माना जाता है कि तब से वह जो महला की आत्मा है वहां पर हमेशा भटकती रहती है और हाँ वहाँ पर अपने गुर्मगार को खोचती रहती है बोला जाता है कि यहाँ पर आजीब वजीब तरह की आवाजे सुनाई देती है दोस्तों बढ़ते हैं प्लेस नुमर फोर की वर फिरोज सा कोटला या दिल्ली में इस सीथ है ठीक है दोस्तों कहा जाता है कि यहाँ पर कई लोगों ने आत्मात्या की है लोगों का कहना है कि इस स्थान पर घूतों का निवास है यहाँ पर कई लोग घूमने आते थे लेकिन अब कई लोगों ने यहाँ पर अजीब अजीब अवाजे सुनी और वहाँ पर जाना बंद कर दिया दोस्तो अब बढ़ते हैं प्लेशन फाइब के ओर दिल्ली कैंट इस जगह की सबसे ज़्यादा प्रचलित एक कहानी है जो कि आपको सुननी चाहिए यहां से गुजरने वाली रहागीर से एक उजले कपड़े में एक औरत लिप्ट मांगती है लिप्ट अगर वह आदमी रोक देता है अपनी गाड़ी तो वहां पर उसके साथ कुछ न कुछ घटना हो ही जाती है तो ऐसी इस्तिति में नहीं रोकना चाहिए किसी को भी गाड़ खीजिए में पर वहां वहां नहीं रोकना जबधिन में लिए कुछ गाड़ी एक लिए टू है झाला चाहिए ऱाओनागर वहां टोकना नहीं जए से गड़र कार आप लिएका का